नौईडा के सेक्टर सो में लोटस बुलवार्ट ससाइटी में भीशन आग लग गई बताया जरा है कि एसी की इंडोर यूनिट पे ब्लास्ट होने के चलते आग लगी हटना की जानकारी मिलने पार पहुँची दमकल इभा की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया थाना सेक्टर 49 चुतर की एक घटना है टावर 28 के दस्वें फ्लोर के फैट में ये आग लगी 11 फ्लोर तक के आग पहुँच गई वो तो गनीमत रही कि वहाँ पर फायर फाइटिंग सिस्टम ठीक से काम कर रहा था इसलिए समय रहते आग पर काबू पा लिया किया दो लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला किया चीफ फायर आफिसर ने लोगों से अपील किया है कि वो 24 घंटे एसी ना चलाएं एसी को बीच बीच में थोड़ा आराम भी दें यह आग जो है स्प्लिट एसी में लगी थी इंडोर यूनिट के नीचे टेबल रखा हुआ था उससे आग पूरे रूम में फैल गई पर अच्छी बात यह रही कि वो आग जो है एक ही रूम में फैली उससे आगे बढ़नी पाई सभी लोग सेफ हैं जी बिलकुल यहाँ पे जो सभी लोग सुरक्षित हैं किसी को कोई इंजरी नहीं है कोई भी जनानी नहीं है परंतु मैं आपके शोता गण से मैं गुजारिश करूँगा एक निवेदन करूँगा कि देखिए ये एसी जो है अभी बाहर का तापमान बह गर्मी के विज़से आग लगने की घटनाय लगातार सामने आ रहे हैं बरेली जिंक्षन पार मिलिटरी के एसी का कमप्रेशर फट गया एसी का कमप्रेशर फटने से अफराद ताफ्री मच गई लोगों ने भाग कर अपनी जान बचाई है चंद मिंटों में आगने विक्राल रूप लिलिया बिज़नौर में बैंक्वेट हॉल में भीशन आग लगने से हलकम मचके आज शॉट सरकिट के चलते आग लगने की आशंका जताई जा रही है जबकि लखीम पूर्खिरी में भीशन गर्मी के चलते रोड पर चलती बाइक में आग लग गई आजम खान से जोड़ी बड़ी खबर है डूंगरपूर केस में आजम खान को दस साल की सिजा सुनाई गई है MPML कोट ने दस साल की सिजा सुनाई है साथ की आजम पर चौदे लाग का जुर्माना भी लगाया गया है तो MPML कोट ने दस साल की सिजा सुनाई है ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं डूंगर पही है MPML कोट ने दस साल की सिजा सुनाई है इनको जो कारवास मिला है वो दस साल की सजा है और सारे जितने भी शेक्षंस हैं उनमें कुल मिला के जुर्माना 14 लाग है मामला क्या था ये जो मामला था डूवर पूर वस्ती से संबंदित मामला था जिसमें वादी अवरार द्वारा एक उपर्मा लिकवाया गया था ठाना गंज पर 2019 में घर में घुसकर नूट पाट करने का जान से मारनी की धंकी देने का घर को तोड़ देने के संबंद में और ये सारे आरोप उनके द्वारा लगाए गए थे जिनको कलमानी ने द्वारा सावित पाया जया है और इसमें आज सजा सुनाई गई है कानपुर में एक अदिवक्ता पर जमीन का अबजाने और पैसे हडपने का गंभीर आरोप लगा है पुलिस कमिशनर आफिस पहुंचकर बारह से जादा लोगों ने अपनी शिकायत दर्च कराई पीर्टो ने पुलिस पर भी मामले में लापरवाही का आरोप लगाया है पी पैसा जो है एलनेस मनी मल्टिप्लायर में लगा और उन्होंने बोला था कि मैं सेयर में जो प्रॉफिट होगा मैं दूंगा मैं लश्मिनायन सुकला के जिंदा रहते मैंने उनको बोला भी आप मेरा पैस कर दिए मुझे काम है यह लोग डिफाल्ट कर गए नहीं पैसा दे पैसा तो लगभग जितने लोग थे उसमें तो दो सो क्रोड़ पर काकल लंता श्रिकेश जनभूमी और शाही इदगा मस्जिद विवाद मामले में आज भी लाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई पूरी नहीं हुई मामले में सुनवाई कर रही जस्टिस मेंग कुमार चेंड की सिंगल मेंच ने सुनवाई शुकरवार को जारी रखने का आदेश दिया है मुस्लिम पक्ष की ओर से एडवोकेट तस्नीम अजीज से अहमदी ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के सरगे अपना पक्ष रखा आज हाई कोर्ट में सुबह दस बुझे से दोपहर एक बुझे तक सुनवाई चली है अब कल फिर से सुबह दस बुझे से मुस्लिम पक्ष अ हाई कोर्ट इलाबाद में जस्टिस मैंग जल साथी अधालत में कोर्ट नमर 89 में स्रीकिस जन्रेम मामने की शर्वाई ही और ये सुनवाई सुबह दस बज़े से लिकर के एक वज़े तर लगाता होती रही जिसमें के सही इद्गा पक्ष के एड़ोकेट से पना पक्ष है कि इस केस को लिंगराउन करना चाते हैं लटकाना चाते हैं इसलिए वो तथ्धों को बार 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 रिपीट कर रहे हैं और केस को निसारत नहीं होने दे रहा है रुख रहे हैं यहाँ पर एक ब्रेक के लिए ख़बरों का सिलसला लगातार चुआ रही है आप देख रहे हैं न्यूज एटीन उत्तरदेश उत्तराखन